फिशरी और एनिमल हस्बेंड्री हम अगर देखेंगे तो पिछले साल जो बजटरी एलोकेशन था फिशरी डिपार्टमेंट में और जो एनिमल हस्बेंड्री में, ये कंपेयर आप करेंगे तो 73 परसेंट बढ़ोतरी हुई है फिशरी डिपार्टमेंट में, लेकिन एनिमल हस्बेंड्री में सिर्फ 19 परसेंट। ये क्यों?
देखिए, ये प्रोजेक्ट बेस है। कई बार हमारा बड़ा, जैसे हमारा एक नया प्रोजेक्ट आया, एनिमल हस्बेंड्री को मिला, मैंने बताया एफएमडी वैक्सीनेशन और ब्रूसेलोसिस वैक्सीनेशन बजट से अलग रखा गया, साढ़े तेरह हज़ार करोड़ रुपए सिर्फ दो बीमारियों के लिए जिनमें एनिमल प्रभावित होता है उनके लिए अलग से प्रावधान कर दिया गया। तो बहुत से ऐसे हैं कि जब भी हमें, हमने बताया पिछले साल, पिछली बार ऐसा था कि हमें बताया गया कि हमें पूरे कंट्री में मात्र 1500 वेटनरी एम्बुलेंस देनी थी, लेकिन जैसे ही स्टेट से डिमांड बढ़ी, ये ऐसी योजना थी कि भारत सरकार एम्बुलेंस को उपलब्ध कराएगी और फिर प्रदेश और भारत सरकार मिलकर उसको चलाएंगे। 60% बजट भारत सरकार देगी, 40% स्टेट गवर्नमेंट देगी, लेकिन जो व्हीकल देंगे वो 100% व्हीकल और जो बाकी एसेसरीज है वो सेंट्रल गवर्नमेंट देगी। तो हमें 1500 की जगह एकदम से हमने साढ़े चार हज़ार दी डिमांड के हिसाब से। अ, मैं तो Odisha की एक बात और कहूँगा आपको, हो सकता है कुछ लोगों को ये वो लगे, मैं 8 साल से हूँ इसी मंत्रालय में करीब करीब, पहले एग्रीकल्चर में था तो भी इसमें था। अ, सब प्रदेशों से मंत्री आते हैं, अधिकारी आते हैं बजट के लिए बात करने के लिए। अ, हम मिलते हैं आपस में, चाहे वो किसी की भी सरकार हो, ये वो मेरी सरकार, मेरी पार्टी की सरकार हो या किसी और पार्टी की सरकार हो। आपको शायद सुनकर अजीब लगेगा कि इन 8 सालों में मैं गुजरने Odisha के कभी किसी कृषि एनिमल हस्बेंड्री मिनिस्टर से मेरी मुलाकात नहीं हो पाई। मतलब आप समझ सकते हैं कि कितना फोकस होगा।
ये तो विडंबना है।
मतलब दिल्ली सभी, दिल्ली सबकी है, ये एक संघीय ढांचा है, सब प्रदेश का अधिकार है दिल्ली के ऊपर। प्रदेशों से मंत्री आते हैं, अधिकारी आते हैं, अपने हक के लिए लड़ते हैं, अपने प्रोजेक्ट के लिए लड़-, हमारे पास लड़े लड़ते हैं, मुझे इतना धन और दीजिए, मुझे 2 प्रोजेक्ट एक्स्ट्रा दीजिए,
अलग स्टेट की ये जो मंत्री है ये हक के लिए लड़ रहे हैं दिल्ली में, लेकिन Odisha के मंत्री ये
सब लड़ते हैं। मुझे तो आज तक मेरी मुलाकात नहीं हुई। मैं तो ये शायद मेरा ही दुर्भाग्य है, मैं कहूँगा कि आज तक Odisha के किसी अफसर से भी कभी मेरी मुलाकात नहीं हो पाई कि अफसर भी आते हैं पैसा लेने के लिए, मंत्री भी आते हैं, चलो मुख्यमंत्री बड़े लोग होते हैं वो पीएम से मिलते हैं, वहाँ भी डिस्कस करते हैं अपने प्रोजेक्ट्स के बारे में। लेकिन मुझे दुख ये है कि मैं कभी Odisha के किसी मिनिस्टर से मेरी मुलाकात नहीं हो पाई। मुझे अच्छा लगता अगर वो भी आते Odisha की जनता के हितों के लिए लड़ने के लिए, वो भी दिल्ली पहुंचते और दिल्ली से बजट की डिमांड करते। बजट की कमी नहीं। देखिए मैं एक बात बताता हूँ, मोदी जी के बाद में एक बात जरूर हुआ भारत सरकार में कि बजट की कहीं कमी नहीं है, सोच होनी चाहिए।
कमी नहीं। ये एनिमल हस्बेंड्री में 3599 ये था पिछले साल, अभी 4288 करोड़ हुआ है।
ये 4288 करोड़ से भी मैं कहता हूँ कि किसी भी सरकार को जो चाहिए बजट की मोदी जी ने कभी मोदी जी की तरफ से मने नहीं है, उनका फोकस एरिया हमें खर्च करने की क्षमता होनी चाहिए।
ये कहा जाता है कि ये और, और ज़्यादा होना चाहिए था।
मैं, मैं कहता हूँ कि हमारी क्षमता अगर बढ़ेगी तो वो हमें कितना भी पैसा दे सकते हैं। आज अगर मैं स्टेट्स के थ्रू काम करता हूँ, मैं Odisha के बिना कैसे कर सकता हूँ Odisha में काम? आज आप फिशरी की बात करेंगे तो जब तक Odisha मुझे प्रोजेक्ट नहीं देगा तो मैं क्या करूँगा? मेरा कोई ना मेरा यहाँ कर डिमांड होगा तो बजट में कोई प्रॉब्लम नहीं है।
तो आप बोल रहे हैं कि अब अगर डिमांड होगा।
मोदी जी का फोकस एरिया मिनिस्ट्री अलग इसलिए बनाई है, डिमांड ड्राइविंग है। जितना मैं खर्च कर सकता हूँ, जितनी मेरी कैपेसिटी है उतना मुझे मिलेगा। अगर आज Odisha कहे कि हमें इतना पैसा चाहिए, Odisha को खर्च करने की कैपेसिटी होनी चाहिए, जनता तक पहुंचाने की लाभ होनी चाहिए, सोच, बजट की समस्या।